एवरीवन, कैसे हो आप लोग? आप सभी का मैं स्वागत करता हूँ vector educator के चैनल पे। जैसा कि आप लोग जानते हो कि Optical Activity का मैंने पार्ट वन वीडियो बनाया था और जहाँ पे मैंने बहुत ही कोर कॉन्सेप्ट को डिटेल में ही बताया था कि कैसे Optical Activity chiral carbon ना होते हुए भी कैसे चेक की जाती है। कई बार हम क्या करते हैं, ये मिसकंसेप्शन रहता है हमेशा कि हमेशा Optical Activity के लिए हमारे पास chiral carbon का होना ज़रूरी है, लेकिन ये इसकी कोई मैंडेटरी कंडीशन नहीं है। जैसे कि मैंने लास्ट लेक्चर में सारी चीज़ डिटेल में पूरा एकदम व्यूज़ आपको क्लियर किया था और मैंने बताया था कि पार्ट टू में मैं उसके कुछ क्वेश्चन कराने वाला हूँ जिससे आपको और क्लियरिटी आ जाएगी प्रॉब्लम्स को लेकर के। बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम मैं लिखने वाला हूँ जो कि आपके रिसेंट ईयर में लास्ट कुछ दस साल में आपके कुछ क्वेश्चन, कुछ प्रॉब्लम्स यहाँ पे इसके रिगार्डिंग पूछे भी गए हैं। तो वन बाई वन ज़्यादा टाइम ना लेकर के हम डिस्कस करते हैं प्रॉब्लम को कि कैसे हम वन बाई वन प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। बेहद ही आसान है और इस तरह के कंपाउंड में नॉर्मल आपको Optical Activity नहीं दिखाई देगी, ओ सॉरी कायरलिटी नहीं दिखाई देगी, लेकिन फिर भी वो कंपाउंड क्या हो जाएंगे, ऑप्टिकल एक्टिव हो जाएंगे। मैंने कंडीशन सारी बता रखी, सारी चीज़ें मैंने डिटेल में बता रखा था पार्ट वन में। अगर आपने पार्ट वन वीडियो नहीं देखा है तो ये क्वेश्चन आपको बिल्कुल भी नहीं समझ में आने वाले। तो first of all you will see the part one video of the optical activity. First one start करते हैं। ये आप कंपाउंड देख रहे होंगे, बाइनॉल टाइप का आपको कंपाउंड दिखा, दिखाई दे रहा है। यहाँ पे होता क्या है, मैंने सारी कंडीशन आपको एग्जैक्टली बता रखा है पहले से कि कैसे होता है। यहाँ पे अल्कोहल एंड अल्कोहल ये दोनों ग्रुप, देखिए साइड वाले ग्रुप काफ़ी करीब में आ गए हैं, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन में रिपल्सन सबसे ज़्यादा होगा। रिपल्सन काफ़ी ज़्यादा होने की वजह से एक कंपाउंड क्या हो जाएगा, फ्लिप कर जाएगा, यानी कि ये वाला कंपाउंड क्या, ये वाला पार्ट इसका क्या हो जाएगा, आउट ऑफ the plane चला जाएगा, that is this one. अगर मैं इसको कलर करूँ तो ये मैंने इसका वेज फॉर्म डिजाइन किया है, ठीक है। अगर ये वेज होगा तो इसका ये वाला पार्ट क्या हो जाएगा, डैश फॉर्म होगा। कहने का मतलब है कि इनके इलेक्ट्रॉन पेयर में इतने बड़े-बड़े आपने सब्स्टिट्यूटिंग ग्रुप लगा रखे हैं, जिसकी वजह से इनमें क्या हो जाएगा, काफ़ी तेज़ी से रोटेट करके परपेंडिकुलर चले जाएंगे। परपेंडिकुलर का मतलब होता है अगर ये प्लेन ऐसा है, that is आप देख रहे हो ये प्लेन अगर ऐसा है तो ऊपर वाला प्लेन कैसे हो जाएगा सर, ऐसे हो जाएगा, राइट, समझ गए आप। That is electronic pair में, इलेक्ट्रॉन के पेयर में इतना ज़्यादा रिपल्सन होने की वजह से ये एक प्लेन में नहीं रह सकते, तो ये क्या कर देगा, इसके रिस्पेक्ट में ये वाला प्लेन ऐसे घूम जाएगा 90 डिग्री, फ्लिप कर जाएगा वापस से, राइट। ये बात समझ में आ गई आपको। लास्ट टाइम मैंने बताया था कैसे फ्लिपिंग होती है। लोन पेयर लोन पेयर में बड़े बड़े जब सब्स्टिट्यूटिंग ग्रुप होते हैं तो उनके इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन बढ़ जाता है, जिसकी वजह से ऊपर वाला जो ग्रुप होता है ना, कोई एक ग्रुप या ऊपर वाला या फिर नीचे वाला, any one group will be flipping with each other. इसके रिस्पेक्ट में वाला क्या कर देगा, फ्लिप कर जाएगा 90 डिग्री परपेंडिकुलर रोटेट कर जाएगा, जिसकी वजह से इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री गायब हो जाएगी। और प्लेन ऑफ सिमेट्री अगर गायब हो जाएगी तो ये कंपाउंड क्या हो जाएगा, ऑप्टिकली एक्टिव हो जाएगा। ये मैंने बता रखा है आपको, ठीक है। इस तरह के कंपाउंड क्या होते हैं, जनरली ऑप्टिकली एक्टिव हो जाते हैं। नेक्स्ट वन यहाँ भी, और सबसे बड़ी कंडीशन ये भी मैंने बता रखा है कि अगर आपके पास दो दो बड़े बड़े ग्रुप लगे हो, जैसे कि एट्रोपिज्म या बाईफेनिल टाइप का कुछ कंपाउंड यहाँ पे मैंने लिखा है, दो बेंजीन रिंग में बड़े बड़े सब्स्टिट्यूटिंग ग्रुप लगा रखे हैं। और मैंने बताया था कि ये वाला ग्रुप इसके बराबर नहीं होना चाहिए, ये ग्रुप इसके रिस्पेक्ट में बराबर नहीं होना चाहिए। हाँ, ये दोनों आपस में बराबर हो चलेगा, लेकिन ये दोनों आपस में कभी बराबर नहीं होने चाहिए, otherwise plane of symmetry pass कर जाएगी, ठीक है, तो वो आपके लिए इनएक्टिव हो जाएगा, राइट।
तो ये दोनों डिफरेंट ग्रुप हैं, बहुत बड़े बड़े आपने सब्स्टिट्यूटिंग ग्रुप लगा रखे हैं, तो बड़े बड़े ग्रुप लगाओगे तो आपका तो क्या हो जाएगा, रिपल्सन होगा, और रिपल्सन होने की वजह से कोई एक जो कंपाउंड होगा, कोई एक ग्रुप जो होगा वो प्लेन के क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर हो जाएगा। तो यहाँ भी वही सेम कंडीशन है, यानी ये भी कंपाउंड क्या हो जाएगा, ऑप्टिकली एक्टिव हो जाएगा। एक चीज़ मैं और भी बता देना चाहता हूँ, जो सब्स्टिट्यूटिंग कम किसी भी ग्रुप के लिए, किसी भी कंपाउंड के लिए, जो भी मालिक्यूल्स आप यहाँ पर ड्रा किए बड़े बड़े कंपाउंड, किसी भी कंपाउंड के फ्लिपिंग के लिए कम से कम दो बड़े बड़े सब्स्टिट्यूटिंग ग्रुप लगे ही होने चाहिए। नॉर्मली अगर आपके पास हाइड्रोजन, फ्लोरीन या फिर ड्यूटीरियम इस तरह के ग्रुप हैं तो उनसे फ्लिपिंग नहीं रुकेगी, उनसे वो मालिक्यूल क्या हो जाएगा, रोटेट करता रहेगा। ये छोटे छोटे ग्रुप है actually, H F D, that is this type of group very small, ठीक है, तो इनकी वजह से रोटेशन नहीं रुकेगा, इनकी वजह से रोटेशन क्या होगा, हमेशा कंटिन्यूसली होता रहेगा। लेकिन जब आप बड़े बड़े सब्स्टिट्यूटिंग ग्रुप लगा दोगे ना तो रोटेशन क्या हो जाएगा, लॉक कर दिया जाएगा, फ्रीज हो जाएगा रोटेशन, रोटेशन होगा नहीं। अगर इस तरह के छोटे छोटे ग्रुप लगाओगे ना तो रोटेशन फ्लो हो जाएगा, रोटेशन आसानी से मालिक्यूल्स क्या होगा, रोटेट करेगा, इस सिंगल बॉन्ड के अलावा क्या करेगा, रोटेट कर जाएगा। लेकिन जब इस तरह के एटम्स आप लगाओगे तब, जब इस तरह के सब्स्टिट्यूटिंग ग्रुप लगाओगे तब, लेकिन अगर आप बड़े बड़े ग्रुप लगाओगे ना तो वो क्या करेगा, रोटेशन को फ्रीज आउट कर देगा। ये कंपाउंड ऐसे है तो ये वाला कंपाउंड क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर चला जाएगा, तो प्लेन ऑफ सिमेट्री पास नहीं होगी, और प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं पास होगी तो वो कंपाउंड कैसा हो जाएगा, ऑप्टिकली एक्टिव हो जाएगा, डेफिनेटली ऑप्टिकली एक्टिव हो जाएगा। दिस वन एलिन सिस्टम मैंने बता रखा है, आ, यहाँ पे क्या होना चाहिए, सब कुछ सही है सर, ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं, लेकिन मैंने ये भी बताया था कि A not equal to B, right. यहाँ पे आप ध्यान से देखो एच एंड एच दोनों सेम हो गए, तो ये ऑप्टिकली इनएक्टिव हो जाएगा, राइट, ये ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होगा। दिस कंपाउंड, यहाँ पे ओ एक बड़ा ग्रुप लगा, यहाँ पे ओ छोटा है, यहाँ पे एक ओ बड़ा ग्रुप लगा, यहाँ पे ओ एच छोटा है, बट यहाँ पे जो सब्स्टिट्यूटिंग ग्रुप होने चाहिए कम से कम दो बल्कि बल्कि ग्रुप्स होने चाहिए, तो ये दो ग्रुप जो है काफी बल्कि हैं, तो जिसकी वजह से क्या हो जाएगा, रोटेट कर जाएगा, फ्लिप कर जाएगा। तो this will this will this part is goes to up side, right, that is this one. अगर ये अप साइड में चला गया दिस वन, ठीक है, तो बैक साइड वाला क्या हो जाएगा, बॉटम साइड में चला जाएगा, दैट इज ये कंपाउंड ऐसे तो क्या हो जाएगा, फ्लिप कर जाएगा, दैट इज दिस वन, ये बॉटम साइड चला जाएगा, ये ऊपर आ जाएगा, ठीक है। तो कैसे, जैसे ये ऐसे था तो ये मैंने ऐसे कर दिया, ये वाला वैसे के वैसे रखा, ये कंपाउंड ऐसे था लेकिन ऐसे इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन की वजह से ये ग्रुप वैसा नहीं रह पाएगा, अपने रिपल्सन को कम करने के लिए क्या हो जाएगा, प्लेन के परपेंडिकुलर चला जाएगा। तो ये वाला पार्ट कहाँ चला जाएगा, ऊपर के साइड में, दैट इज दिस वन, और ये ये वाला पार्ट कहाँ चला जाएगा, बॉटम के साइड में। आई बात समझ में, दैट इज दिस वन ऐसे था, ये आप ऐसे ऐसे प्लेन था, ये कंपाउंड कैसे था, ऐसे था। रिपल्सन इतना मैक्सिमम होगा कि ये वाला पार्ट नीचे वाला कहाँ चला जाएगा, ऊपर, और ये बॉटम वाला फेस कहाँ चला जाएगा, डैश फॉर्म में, राइट राइट, पीछे बैक टू द प्लेन चला जाएगा। Next one, this one same case, ठीक है, यहाँ भी एच है एंड यहाँ भी एच है, ये भी क्या हो जाएगा, आपके लिए एक्टिव। बेहद आसान है, आप ध्यान से देखोगे ना तो तुरंत आप बता दोगे कौन से कंपाउंड आपके लिए एक्टिव है, कौन से कंपाउंड आपके लिए एक्टिव नहीं है। ये कंपाउंड मैक्सिमम रिपल्सन फील करेगा, R one alkyl group, R R two R three, इस तरह के कंपाउंड आपने लगा रखे हैं, इसमें मैक्सिमम रिपल्सन होने की वजह से ये भी ग्रुप क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर हो जाएगा, तो ये भी क्या हो जाएगा, ऑप्टिकली एक्टिव। ये कंपाउंड क्या हो जाएगा, ये भी कंपाउंड क्या हो जाएगा, ऑप्टिकली एक्टिव। आपको पता है ये डिफरेंट प्लेन में होता है, ये भी डिफरेंट प्लेन में होता है, एलिन सिस्टम है, इवन नंबर में डबल बॉन्ड है, तो कंपाउंड क्या शो करता है, ऑप्टिकली एक्टिव शो करता है, ये भी मैंने बता रखा है, ठीक है। नेक्स्ट वन, ये क्या हो जाएगा, अगर मैं इसमें ऑप्टिकली इनएक्टिव लिखूं तो किसी को प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। क्यों सर ऐसा आपने लिखा, क्यों? क्योंकि दोनों तरफ कौन से ग्रुप आप ध्यान से देखो, दोनों तरफ सेम टाइप के ग्रुप लगा रखा है आपने, यहाँ भी मिथाइल है, यहाँ भी मिथाइल है, दिखता नहीं है ना, दिखाई नहीं दे रहा है ना आपको दैट, बट यहाँ पे जो भी अगर यहाँ पे कोई हाइड्रोजन नहीं लिखा, अगर ऐसे लिख के छोड़ दिया जाए तो हमेशा इसको हम क्या मानेंगे, मिथाइल मानेंगे, तो दोनों ग्रुप कभी सेम नहीं हो सकते, राइट, अदरवाइज प्लेन प्लेन पास हो जाएगा, राइट। तो इसलिए कंपाउंड क्या हो जाएगा, आपके लिए एक्टिव हो जाएगा। इस तरह से बहुत सारे क्वेश्चन नॉर्मली पूछे ही जाते हैं कि जिसमें कायरलिटी नहीं होती फिर भी वो कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिविटी को शो करते हैं। और भी मैं दो तीन क्वेश्चन करने वाला लिखने वाला हूँ, तो वन बाई वन आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, क्योंकि क्या होता है इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन मैक्सिमम होने की वजह से जो कंपाउंड होते हैं वो अपना प्लेन चेंज कर देते हैं with respect to secondary molecules, ठीक है। जो सेकेंडरी आपने ग्रुप लगा रखे उसके साइड वाले, उनके रिस्पेक्ट में वो वाला ग्रुप क्या कर जाएगा, फ्लिप कर जाएगा और वो क्या हो जाएंगे, प्लेन के, प्लेन के ऊपर चले जाते हैं। तो जैसे कि ये कंपाउंड है, ये कंपाउंड है, ये बड़े बड़े सारे ग्रुप लगा रखे हैं आपने, ये सब compound out of the plane यानी परपेंडिकुलर चले जाते हैं, जिसकी वजह से रोटेशन क्या हो जाता है, फ्रीज आउट हो जाता है, ठीक है। रिचर्ड कोहन नाम के साइंटिस्ट ने इस फिनोमिना को दिया था, एट्रोपिजो आइसोमर्स को, ठीक है, जो बाईफेनिल में भी काफ़ी हद तक काम करता है, ठीक है। ये देखिए आप बाईफेनिल यानी दो दो बेंजीन रिंग आपने यहाँ पे बाईफेनिल है, यहाँ पे बाईफेनिल है, वहाँ पे दो रिंग के साथ एक ऑक्सीजन को ब्रिज कर दिया आपने, तो यहाँ भी इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन मैक्सिमम हो जाएगा, जिसकी वजह से मालिक्यूल, जिसकी वजह से आपका पूरा पूरा कंपाउंड क्या हो जाएगा, रिंग के आउट ऑफ द प्लेन चला जाएगा, जिसकी वजह से कंपाउंड क्या हो जाएगा, ऑप्टिकली एक्टिव हो जाता है। कुछ और एग्जाम्पल की बात करते हैं हम वन बाई वन करके, ठीक है। हाँ, अब हम आगे डिस्कस कर लेते हैं कुछ एक्स्ट्रा प्रॉब्लम और, और है Optical Activity के रिगार्डिंग, तो देख लेते हैं वन बाय वन इसमें कैसे Optical Activity होती है। ये कंपाउंड आपको देख के एकदम आइडिया आ गया होगा कि ये भी कंपाउंड क्या है, ऑप्टिकली एक्टिव हो जाएगा। Reason behind that same reason है, यहाँ पर डिफरेंट टाइप के ग्रुप लगे हुए हैं और बहुत ही बल्कि आयोडीन का साइज बहुत बड़ा होता है, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड बहुत ज़्यादा होगा और रिपेल करके ये आउट ऑफ द प्लेन चले जाएंगे। ये कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव होगा या नहीं होगा? बिल्कुल नहीं होगा। ये कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होगा। ऐसा क्यों बोल रहे हो सर? ऐसा इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ भी आयोडीन लगा रखा है आपने, यहाँ भी आयोडीन लगा रखा है, दोनों तरफ के ग्रुप सेम हो जाएंगे। हालांकि ये बहुत बल्कि ग्रुप जरूर है, लेकिन ये दोनों ग्रुप क्या हो जाएंगे, सेम हो जाने की वजह से यहाँ से प्लेन ऑफ सिमेट्री पास कर जाएगी और जिसकी वजह से ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होंगे। Same reason this is compound क्या हो जाएगा, ये भी कंपाउंड क्या हो जाएगा, ऑप्टिकली एक्टिव हो जाएगा। Oxygen is a bulky group, fluorine के साथ रिपल्सन होगा, रिपल्सन होने की वजह से क्या कर जाएगा, फ्लिप कर जाएगा, और फ्लिप करने की वजह से ये इसके परपेंडिकुलर चला जाएगा, जिसकी वजह से ऑप्टिकल ये एक्टिव हो जाएगा। ऑप्टिकल एक्टिव होने की वजह से उसमें किसी तरह का प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं होगी और कोई भी प्लेन पास नहीं होगा। नेक्स्ट वन सेम रीजन, ये भी कंपाउंड क्या हो जाएगा, ऑप्टिकली एक्टिव। आपने बहुत से four four substitution tetra substituted group लगाए हैं, टेट्रा सब्स्टिट्यूटेड ग्रुप लगा रखा है, वो भी बहुत ही बल्कि ग्रुप है, और बल्कि ग्रुप होने की वजह से एक एक जो पूरा मालिक्यूल है, एक, एक पूरा परपेंडिकुलर ऑफ द प्लेन चला जाएगा। ये अगर इसी प्लेन में है तो बगल वाला मालिक्यूल क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर हो जाएगा। परपेंडिकुलर इसलिए होगा क्योंकि इनमें इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन मैक्सिमम हो जाएगा, क्योंकि बहुत सारे आपने बल्कि ग्रुप लगा रखे हैं। ये कंपाउंड क्या होगा, ऑप्टिकली एक्टिव होगा या नहीं होगा? बिल्कुल होगा। ये भी कंपाउंड क्या हो जाएगा, ऑप्टिकली एक्टिव होगा। आयोडीन लगा रखा है यहाँ पे ब्रोमीन, यहाँ पे ब्रोमीन, यहाँ पे आयोडीन, इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन मैक्सिमम हो जाएगा, हो जाएगा, जिसकी वजह से ये भी, ये भी कंपाउंड क्या हो जाएगा, आउट ऑफ द प्लेन चला जाएगा, that is a perpendicular of the plane हो जाएगा, जिसकी वजह से इसमें कोई भी प्लेन पास नहीं होगा और ये भी कंपाउंड क्या हो जाएगा, ऑप्टिकली एक्टिव। यार बहुत बड़े बड़े आपने बल्कि ग्रुप लगाए, यहाँ पे मेथाइल, यहाँ पे क्लोरीन एंड यहाँ पे एक्स जैसा कंपाउंड लगा रखा है, तो यहाँ भी मेथाइल लगा रखा है आपने, यहाँ भी मेथाइल लगा रखा है, यहाँ भी क्लोरीन लगा रखा है, यहाँ भी क्लोरीन लगा रखा है, इस तरह के कंपाउंड जब कभी भी क्वेश्चन में आ जाता है तो नॉर्मली क्या होता है, इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन इसमें भी होता है, सेम टाइप के ग्रुप आपने यहाँ पे लगा रखे हैं, दोनों तरफ सेम सेम है। अगर इस कंपाउंड के देखोगे तो यहाँ भी मॉलिक्यूल्स आपके सेम है, यहाँ भी कंपाउंड देखोगे तो आपके मॉलिक्यूल सेम हो जाने की वजह से इसमें Optical Activity की पॉसिबिलिटी कम हो जाएगी। ये कंपाउंड में इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन मैक्सिमम हो जाएगा, यहाँ पे मिथाइल लगा रखा है, यहाँ पे एच लगा रखा है, यहाँ पे मिथाइल, यहाँ पे एच, दोनों तरफ अलग अलग है, इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन मैक्सिमम हो जाएगा, जिसकी वजह से ये भी कंपाउंड क्या हो जाएगा, ऑप्टिकली एक्टिव हो जाएगा। तो इस तरह से बहुत सारे ऐसे कंपाउंड हैं जो कायरलिटी ना होते हुए भी वो ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं, क्योंकि उनमें प्लेन ऑफ सिमेट्री पास नहीं होती है। तो ये चीज़ का आप खासा ध्यान रखिए कि किसी भी कंपाउंड की Optical Activity के लिए ये ज़रूरी नहीं है कि वो कंपाउंड कायरल हो, उसमें कम से कम प्लेन ऑफ सिमेट्री पास नहीं होनी चाहिए। तो ये मैंडेटरी कंडीशन है इसकी कि प्लेन ऑफ सिमेट्री किसी भी तरीके से पास नहीं होगी अगर किसी कंपाउंड में, तो कंपाउंड क्या हो जाएगा, ऑप्टिकली एक्टिव हो जाएगा। तो इस तरह से जनरली क्वेश्चन कई बार पेपर में पूछे जा चुके हैं, ठीक है। तो ये आपके कुछ शॉर्टकट्स थे जो पहले मैंने पार्ट वन में इस वीडियो को तो वीडियो के थ्रू मैंने बताया था कि कैसे हम कैसे इनबिल्ड करते हैं, कैसे हर एक कंपाउंड में, जैसे स्पायरो स्पायरिन के बारे में बताया था, साइक्लोएल्काडाइन्स के बारे में बताया था, एलीन एंड क्यूमुलिन सिस्टम के बारे में भी बताया था, कौन से कंपाउंड ज्योमेट्रिकल आइसोमर शो करते हैं और कौन से कंपाउंड ऑप्टिकल आइसोमर शो करते हैं, वो सारी डिटेल में मैंने वहाँ पे बताया। यहाँ पे केवल उसकी एप्लीकेशन को बताया कि किस तरह से क्वेश्चन आते हैं और किस तरह से आपको प्रॉब्लम को टैकल करना होता है, राइट। तो ये चीज़ खासा ध्यान रखना होता है। इस तरह के प्रॉब्लम आप करते रहिए, और भी बहुत सारे प्रॉब्लम मैं अपडेट कर दूंगा कर दूंगा पीडीएफ के थ्रू, ठीक है। तो आज का सेशन हम यहीं पे कंप्लीट करते हैं, तब तक के लिए bye bye and take care.